तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज का ये वीडियो urdu grammar का सबसे इम्पॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि urdu grammar urdu qawaid के अंतर्गत हम लोग सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स को पढ़ने वाले हैं। देख सकते हैं आप लोग, लंबा चौड़ा बोर्ड पर मैं लिख दी हूँ, ढेर सारे टॉपिक हैं। इन सभी टॉपिक को एकदम आराम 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 से धीरे धीरे हौले हौले हम लोग कंप्लीट करेंगे और आप लोग भी बिना हड़बड़ी के आराम आराम से धीरे धीरे हौले हौले जो है ना स्टार्टिंग से लेकर अंत तक बिना स्किप किए वीडियो को देखिएगा, ठीक है। सबसे इम्पॉर्टेंट ये वीडियो है, urdu qawaid के लगभग टॉपिक को हम लोग कवर करने वाले हैं, ठीक है। हो सकता है कि जहाँ पर आप लोग वीडियो को भगाएं, जहाँ पर स्किप करें, वहाँ पर मैं सबसे इम्पॉर्टेंट बात बता रही हूँ। तो इसी वजह से मैं कहती हूँ आप सभी लोगों को कि स्टार्टिंग से लेकर अंत तक बिना स्किप किए पूरा वीडियो को देखना है, ताकि सारा टॉपिक जो है ना कम्प्लीटली आप लोगों के माइंड में फिट हो जाए, ठीक है। एक परसेंट भी डाउट ना बचे किसी भी टॉपिक से रिलेटेड, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। urdu qawaid के अंतर्गत मैं आप लोगों को हरूफ के बारे में इसके पहले वाले वीडियो में बताई थी और वाहिद जमा पढ़ा चुकी थी। आज के इस वीडियो में हम लोग ज़रा लफ्ज़ के बारे में पढ़ने वाले हैं और Ism के बारे में पढ़ने वाले हैं। Ism एक ऐसा टॉपिक है ना जिससे ढेर सारा क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछा जाता है। सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है Ism, urdu qawaid का सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक। अगर Ism नहीं पढ़े तो समझिए कि आप लोगों का urdu qawaid का लगभग क्वेश्चन छूट जाने वाला है। तो Ism को बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही मज़ेदार अंदाज में हम लोग कंप्लीट करेंगे, पढ़ेंगे और एकदम धुआंधार अंदाज में जो है ना ये सारा टॉपिक कंप्लीट होगा, ठीक है। तो स्टार्टिंग में मैं आप लोगों को कहूँगी कि वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे फटाफट और जितना ज़्यादा हो सके आप लोगों को शेयर करना है। चैनल पर नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। urdu qawaid के अंतर्गत जो सबसे पहला टॉपिक है वो है लफ्ज़, यानी कि लफ्ज़ के बारे में पढ़ते हैं। लफ्ज़ का मतलब वर्ड, शब्द। उर्दू में लफ्ज़, हिंदी में शब्द और इंग्लिश में वर्ड। तो उर्दू में जो लफ्ज़ होता है ना, लफ्ज़ के दो टाइप होते हैं, दो किस्में। लफ्ज़ की कितनी किस्में? दो किस्में, यानी कि दो टाइप। एक है Lafz mauzoo, दूसरा है Lafz mohmal. पहला क्या है? Lafz mauzoo, दूसरा है Lafz mohmal. लफ्ज़ के दो टाइप, पहला Lafz mauzoo, दूसरा है Lafz mohmal. Lafz mauzoo उस तरह के लफ्ज़, उस तरह के वर्ड को कहते हैं जिसका कोई ना कोई मानी हो। जैसे कि मैं मार्कर बोल रही हूँ तो हाँ, मार्कर का कोई ना कोई मानी है। खाना, रोटी, ठीक है, जाना, आना, भागना, दौड़ना, तो ये जितने भी वर्ड मैं बोल रही हूँ इसका कोई ना कोई मानी है। लेकिन अगर बात की जाए Lafz mohmal की, तो Lafz mohmal उस तरह के लफ्ज़ को कहते हैं जिसका कोई मानी ना हो। जैसे कि रोटी के साथ साथ वोटी बोला जाता है, रोटी वोटी, रोटी वोटी, तो रोटी का तो मानी है लेकिन वोटी का कोई मानी नहीं है, तो वो वोटी ये जो लफ्ज़ है वो कहलाएगा Lafz mohmal, ठीक है। और रोटी जो लफ्ज़ है वो कहलाएगा Lafz mauzoo. उसी तरीके से खाना वाना, हम लोग बोलते हैं ना, अरे जो भी खाना वाना है लेकर आ जाओ, खा लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो खाना वाना, इसमें दो लफ्ज़ है, खाना और दूसरा है वाना। तो खाना जो लफ्ज़ है इसका मीनिंग निकल रहा है, इसका अर्थ है, तो खाना जिसका मानी है, तो मानीदार लफ्ज़ को क्या कहते हैं हम लोग, Lafz mauzoo. और जिसका कोई मानी ना हो, खाना के साथ जो वाना लगा हुआ है, तो वाना का कोई मतलब नहीं है, कोई मानी नहीं है, तो वाना लफ्ज़ क्या कहलाएगा, वाना लफ्ज़ Lafz mohmal कहलाएगा। यहाँ तक तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। Lafz mauzoo की भी अब दो किस्में होती हैं, याद रखिएगा। लफ्ज़ की दो टाइप, Lafz mauzoo और Lafz mohmal. अब Lafz mauzoo Lafz mauzoo जो है ना, इसकी भी दो टाइप होती हैं, दो किस्में होती हैं। पहला है कलमा और दूसरा है कलाम। कलमा एक बामानी लफ्ज़ को कहते हैं, यानी कि एक कोई लफ्ज़ है उसका कोई ना कोई मानी हो, तो एक बामानी लफ्ज़ को हम लोग कहते हैं कलमा। लेकिन एक से ज़्यादा बामानी लफ्ज़ हो गया तो उस तरह के उस तरह के लफ्ज़ को कहा जाता है कलाम। जैसे कि रोना, हंसना, खेलना, दौड़ना, टोपी, बकरी, मार्कर, घड़ी, कैमरा, पंखा, जो भी हो, तो ये एक एक लफ्ज़ है जिसका कोई ना कोई मानी है, यानी कि अकेले बामानी लफ्ज़ को, एक अकेला मानीदार लफ्ज़ को हम लोग कहते हैं कलमा। लेकिन एक से ज़्यादा लफ्ज़ हो जाए और उसका मानी निकले तो उस तरह के लफ्ज़ को कहा जाता है कलाम। जैसे कि रिश्वत देना, चाहे रिश्वत लेना, या फिर थप्पड़ मारना, चोरी करना। तो थप्पड़ मारना, थप्पड़ और मारना, इसमें दो लफ्ज़ हैं, तो दो से ज़्यादा बामानी लफ्ज़ को क्या कहते हैं हम लोग, कलमा कहते हैं। दो हो या फिर दो से ज़्यादा बामानी लफ्ज़ हो जिसका कोई ना कोई मानी निकलता हो, तो उस तरह के लफ्ज़ को क्या कहा जाता है, कलाम कहा जाता है। तो एग्ज़ाम्पल के तौर पर जाना, आना, खेलना, दौड़ना, हंसना, बोलना, बैठना, ठीक है, या फिर मार्कर हो गया, टोपी हो गया, जूता हो गया, कपड़ा हो गया, ये सभी लफ्ज़ क्या कहलाएंगे, कलमा कहलाएंगे, क्योंकि ये अकेले लफ्ज़ है। कपड़ा, मार्कर, जूता, ठीक है, ये सभी अकेले अकेले लफ्ज़ है जिसका कोई ना कोई मानी निकल रहा है। तो अकेले बामानी लफ्ज़ को क्या कहेंगे, कलमा कहेंगे। और जो दो से दो हो या फिर दो से ज़्यादा लफ्ज़ हो और उसका कोई ना कोई मानी निकले तो उस तरह के लफ्ज़ को कहते हैं कलाम। कलाम को जुमला भी कहा जाता है, मतलब जुमला भी हो सकता है। जैसे कि मान लीजिए सलीमा जा रही है, तो सलीमा जा रही है, इसमें चार लफ्ज़ हैं, ठीक है, तो चार लफ्ज़ का ये जो है मानीदार जुमला हो गया, तो इसको भी क्या कहेंगे, कलाम ही कहेंगे। मतलब दो हो या फिर दो से ज़्यादा बामानी लफ्ज़ हो तो उसको कहा जाता है कलाम। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा।
चोरी हो गया कलमा और चोरी करना हो गया कलाम। रिश्वत हो गया कलमा और रिश्वत लेना या फिर रिश्वत देना हो गया कलाम, ठीक है। मतलब दो या फिर दो से ज़्यादा बामानी लफ्ज़ को कहते हैं हम लोग कलाम, और एक बामानी लफ्ज़ को, अकेले बामानी लफ्ज़ को कलमा कहते हैं। मैं एक ही बात को दो तीन बार इसलिए रिपीट कर देती हूँ ताकि आप लोगों के माइंड में वो चीज़ें परमानेंटली फिट हो जाए, ठीक है, और अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। आगे बढ़ते हैं, कलमा और कलाम तो आप लोग समझ गए। अब आगे बढ़ते हैं, कलमा की भी तीन किस्में हैं, यानी कि तीन टाइप हैं। कलमा के कितने प्रकार? तो तीन प्रकार। पहला है इस्म, दूसरा है फ़ेल और तीसरा है हर्फ। कलमा के कितने टाइप हैं? तो तीन टाइप हैं, इस्म, फ़ेल और हर्फ। यहाँ पर हम लोग बात करेंगे इस्म की, यानी कि इस्म के बारे में पढ़ेंगे, सारी जानकारी जो इस्म के बारे में हमें आपको देनी चाहिए और जिससे आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है वो सारी जानकारी आप लोगों को मिलेगी आज की इस वीडियो में। और फिर नेक्स्ट वीडियो में फ़ेल के बारे में समझा जाएगा, हर्फ के बारे में समझा जाएगा, ये सब हम बाद में समझेंगे। सबसे पहले हम लोग इस्म को समझते हैं कि आखिर इस्म, ये फंडा आखिर है क्या, इस्म किसे कहते हैं। तो समझिए यहाँ पर इस्म का मतलब समझिए नाम। इस्म को हिंदी में कहा जाता है संज्ञा और इंग्लिश में कहते हैं नाउन। आप लोग याद किए होंगे ना बचपन में, noun is the name of person, place और थिंग, ठीक है। किसी भी जगह, स्थान या फिर किसी भी चीज़ के नाम, किसी भी जानवर, जगह, स्थान या किसी व्यक्ति के नाम को, किसी भी चीज़ के नाम को क्या कहते हैं हम लोग? संज्ञा कहते हैं। हिंदी में याद किए होंगे। तो उसी तरीके से उसी फंडे को आप लोग उर्दू में लेकर चले आइए। किसी भी शख्स, किसी भी जानदार, किसी भी जानवर, किसी भी जगह के नाम को या फिर किसी भी चीज़ के नाम को क्या कहा जाता है? इस्म कहलाता है, ठीक है। इस्म का मतलब समझिएगा नाम। अब वो किसी भी चीज़ का नाम क्यों ना हो, क्या कहलाएगा? इस्म कहलाएगा। मेरा नाम है, मेरा कुछ ना कुछ नाम है, तो मेरा नाम क्या कहलाएगा? इस्म कहलाएगा। ये क्या है? इसका नाम मार्कर है, तो मार्कर ये जो नाम है इसको क्या कहेंगे? इस्म कहेंगे। उसी तरीके से आप लोगों का भी कोई ना कोई नाम होगा, तो वो नाम क्या कहलाएगा? इस्म कहलाएगा। मतलब किसी भी चीज़ का नाम इस्म कहलाता है। इस्म का मतलब नाम आप लोगों को समझना है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, इस्म का मतलब क्या? नाम, चाहे वो किसी भी चीज़ का नाम हो। तो इसी वजह से इस्म के दो टाइप हो जाते हैं मानी के एतबार से। मानी के लिहाज से इस्म की कितनी किस्में? तो दो किस्में। पहला है इस्म ज़ात और दूसरा है इस्म sifat. इस्म ज़ात उस तरह के इस्म, उस तरह के नाम को कहते हैं जिसका वजूद इस दुनिया में हो, मतलब जिसको आप अपनी आंखों से देख पा रहे हो। जैसे कि महमूद नाम का कोई लड़का है, ठीक है, या फिर सलीमा नाम की कोई लड़की है, तो हम उसको देख पा रहे हैं। सलीमा नाम की लड़की इस दुनिया में है, यानी कि उसका वजूद है। महमूद नाम का लड़का इस दुनिया में है, हम उसको देख पा रहे हैं, उसका वजूद है। तो सलीमा, महमूद क्या कहलाएगा? इसमें ज़ात कहलाएगा। मार्कर, इस दुनिया में मार्कर तो है ना, मार्कर को आप देख पा रहे हैं ना, यानी कि मार्कर का वजूद है इस दुनिया में, तो ये मार्कर नाम क्या कहलाएगा? इसमें ज़ात कहलाएगा। उसी तरीके से भेड़, बकरी, ठीक है, गाय, भैंस, कुत्ता, बिल्ली, ये सारे नाम जो है ना जिसका वजूद इस दुनिया में हो, मतलब जो हकीकत को ज़ाहिर करे, उसको कहते हैं हम लोग इस्म ज़ात। और इस्म sifat उस तरह के इस्म, उस तरह के नाम को कहा जाता है जो हमें विशेषता को बताए, यानी कि क्वालिटी बताए। जैसे कि नेक लड़का, तो लड़का कैसा है, नेक है। तो नेक लड़का से हमें पता चल रहा है, नेक लड़का जब बोला जा रहा है तो इससे हमें पता चल रहा है कि लड़का क्या है, नेक है। यानी कि नेक लफ्ज़ लग जाने की वजह से हमें लड़का की क्वालिटी पता चल जा रही है कि लड़का जो है ना वो नेक है। तो नेक जो लफ्ज़ है वो क्या कहलाएगा, Ism sifat कहलाएगा, क्योंकि नेक से हमें लड़के की क्वालिटी, विशेषता पता चल रहा है। तो Ism sifat उसी Ism को, उसी नाम को तो कहते हैं जो किसी की विशेषता को बताए। तो नेक जो लफ्ज़ है वो लड़के की विशेषता बता रहा है कि लड़का क्या है, नेक है, नेक लड़का। तो नेक लफ्ज़ क्या बता रहा है, विशेषता बता रहा है। इसी वजह से नेक को क्या कहेंगे, नेक लफ्ज़ को कहेंगे Ism sifat, जो किसी की विशेषता को बताए उसको क्या कहते हैं हम लोग, Ism sifat कहते हैं। उसी तरीके से लाल टोपी, तो टोपी कैसा है, लाल है। हमें किस लफ्ज़ से पता चल रहा है, लाल लफ्ज़ से पता चल रहा है कि हाँ टोपी लाल है, लाल टोपी। यानी कि लाल जो है ना वो टोपी की विशेषता को बता रहा है कि टोपी कैसा है, लाल है। तो लाल को क्या कहेंगे, Ism sifat. उसी तरीके से काली बकरी, अब बताइए आप लोग कमेंट बॉक्स में काली बकरी में इसमें सिफत कौन सा है। और एक और बात यहाँ पर समझिए, जिसकी विशेषता बताई जाए उसको मौसूफ़ कहा जाता है। जैसे कि मैं लिख दी काली बकरी, ठीक है, तो काली बकरी, इसमें बकरी की विशेषता बताई जा रही है और किस लफ्ज़ से हमें पता चल रहा है, काली लफ्ज़ से पता चल रहा है, यानी कि बकरी काली है, ये हमें पता चल रहा है काली लफ्ज़ से। यानी कि काली ये जो लफ्ज़ है ना, ये हमें बकरी की विशेषता, क्वालिटी बता रहा है कि हाँ बकरी काली है। तो ये जो काली लफ्ज़ है ये तो हो जाएगा इसमें सिफत, लेकिन जिसकी क्वालिटी बताया जाए, जिसकी विशेषता बताई जाए, उसको कहा जाता है मौसूफ़। यानी कि बकरी की विशेषता बताई जा रही है ना, बकरी की क्वालिटी बताई जा रही है ना, तो बकरी को क्या कहेंगे, मौसूफ़ कहेंगे, याद रखिएगा। देखिए मौसूफ़ इस तरह से लिखा जाता है, थोड़ा अच्छा से मैं लिख देती हूँ यहाँ पर, मौसूफ़, ठीक है, जिसकी क्वालिटी बताई जाए उसको क्या कहते हैं हम लोग, मौसूफ़ कहते हैं। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। उसी तरीके से ब्लू मार्कर, ब्लू मार्कर में अब आप लोगों को बताना है कमेंट बॉक्स में कि इसमें सिफत कौन है और मौसूफ़ कौन है। उसी तरीके से एक और एग्जांपल दे देती हूँ, वाइट बोर्ड। वाइट बोर्ड में बताइए इसमें सिफत कौन है और मौसूफ़ कौन है। इसमें सिफत और मौसूफ़ I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। जो क्वालिटी बताए, जो जिससे हमें क्वालिटी पता चले, यानी कि जो लफ्ज़ किसी की क्वालिटी बताए, किसी की विशेषता बताए, उसको कहते हैं इसमें सिफत, और जिसकी विशेषता बताई जाए, जिसकी क्वालिटी बताई जाए, उसको कहते हैं हम लोग मौसूफ़। तो ब्लू मार्कर और वाइट बोर्ड, ये दोनों लफ्ज़ मैं आप लोगों को दी हूँ। अब कमेंट बॉक्स में आप लोग लिख कर बताइए कि ये दोनों लफ्ज़ में कौन Ism sifat है और कौन मौसूफ़ है। ठीक है, ये आप लोगों का समझिए कि वर्क है, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए, तब हमें लगेगा कि हाँ आप लोगों को चीज़ें समझ में आ रही है। ठीक है, तब एक तरह से संतुष्टि मिलेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ज़रा Ism के बारे में और समझते हैं। Ism की यहाँ पर मैं तीन किस्मों को लिख दी हूँ बनावट के लिहाज से, यानी कि Ism की बनावट के लिहाज से तीन किस्में होती हैं। और ये जो हम लोग दोनों टाइप पढ़े, दोनों किस्में पढ़े, ये मानी के लिहाज से थी, यानी कि Ism की मानी के लिहाज से दो किस्में, Ism ज़ात और Ism sifat. लेकिन बनावट के लिहाज से कि वो Ism यानी कि वो नाम बनता कैसे है, तो मतलब बनावट के लिहाज से जो है ना Ism की तीन किस्में हैं। पहला है Ism jamid, दूसरा है Ism masdar, तीसरा है Ism mushtaq. याद रखिएगा, Ism jamid, Ism masdar और Ism mushtaq. ठीक है, तो ये तीन किस्में हैं बनावट के लिहाज से, या फिर कभी कभी बोल देता है इश्तिक़ाक़ के लिहाज से। ठीक है, तो ये तीनों टाइप याद रखना है और समझते हैं। चलिए, Ism jamid किसे कहते हैं? Ism jamid उस तरह के Ism को कहते हैं, उस तरह के नाम को कहते हैं, उस तरह के शब्द को कहते हैं जो खुद तो किसी लफ्ज़ से ना बना हो और ना ही उससे कोई दूसरा लफ्ज़ बने। ठीक है, तो उस तरह के लफ्ज़ को कहा जाता है Ism jamid. जैसे कि दरख्त है, दरख्त अपने आप में अकेला लफ्ज़ है, यूनिक लफ्ज़ है। दरख्त ना तो किसी दूसरे लफ्ज़ से बना हुआ है और ना ही दरख्त दरख्त थे दरख्त से कोई दूसरा लफ्ज़ बन सकता है। तो दरख्त ये जो लफ्ज़ है ये Ism jamid कहलाएगा। लेकिन देखिए मसदर को समझिए, इन दोनों को एक साथ समझेंगे ना तब आप लोगों को समझ में आएगा। मसदर उस तरह के लफ्ज़ को, उस तरह के नाम को कहते हैं, उस तरह के शब्द को कहते हैं जो खुद तो किसी दूसरे लफ्ज़ से ना बना हो लेकिन उससे ढेर सारे Ism और फ़ेल बन जाए। जैसे कि खेलना, खेलना अपने आप में ये लफ्ज़ है, खेलना ये जो लफ्ज़ है ये किसी दूसरे लफ्ज़ से नहीं बना हुआ है, ये अपने आप में लफ्ज़ है। लेकिन खेलना लफ्ज़ से ढेर सारे Ism और फ़ेल बन जाएंगे, जैसे कि खेलना से खेलने वाली, खेलने वाला, खिलाड़ी, खेल, खेलेगा, खेलेगी, खेलता है, खेलती है, खेल रहा है, खेल रही है। यानी कि खेलना एक लफ्ज़ है, ये अपने आप में लफ्ज़ है, मतलब ये खेलना जो लफ्ज़ है ये किसी दूसरे लफ्ज़ से नहीं बना हुआ है, लेकिन इससे ढेर सारे Ism और फ़ेल बन जा रहे हैं। तो खेलना इस लफ्ज़ को हम लोग क्या कहेंगे, इसमें मसदर कहेंगे। उसी तरीके से दौड़ना ये लफ्ज़ है जो कि अपने आप में एक यूनिक लफ्ज़ है, ये किसी दूसरे लफ्ज़ से, किसी दूसरे नाम से नहीं बना हुआ है, ये अपने आप में एक लफ्ज़ है दौड़ना, लेकिन इससे ढेर सारे Ism और फ़ेल बन जाने वाले हैं। दौड़ना से दौड़ने वाला, दौड़ने वाली, दौड़ती है, दौड़ता है, दौड़। ठीक है, तो ये सभी जो है ना लफ्ज़ क्या कहलाएंगे, इसमें मसदर कहलाएंगे। खेलना, दौड़ना, हंसना, जाना, आना, उठना, बैठना। यानी कि इसमें मसदर को पहचानने का ट्रिक ये है कि मसदर के लास्ट में ना होता है। देखिए खेलना के लास्ट में ना है, दौड़ना के लास्ट में ना है, जाना के लास्ट में ना है, आना के लास्ट में ना है, हंसना के लास्ट में ना है, उसके बाद से बैठना के लास्ट में ना है, सोना के लास्ट में ना है। ठीक है, तो लास्ट में ना देखने को मिलता है, हंसना, खेलना, दौड़ना, फिरना, ठीक है, घूमना, तो ये सभी लफ्ज़ जो है ना इसके लास्ट में ना देखने को मिल रहा है, और जिस लफ्ज़ के लास्ट में अगर आप लोगों को ना दिखाई दे उस तरह के लफ्ज़ को आप लोगों को क्या कह देना है, Ism masdar कहला दे कह देना है। लेकिन कुछ ऐसे लफ्ज़ होते हैं जिसके लास्ट में ना होता है लेकिन वो Ism masdar नहीं होता है, जैसे कि नाना। नाना के लास्ट में भी ना है लेकिन नाना Ism masdar नहीं है, क्योंकि नाना अपने आप में तो एक लफ्ज़ है, ये किसी दूसरे लफ्ज़ से नहीं बना हुआ है। लेकिन नाना से आप आगे क्या बना सकते हैं, नाना से तो आप आगे कुछ नहीं बना सकते हैं, यानी कि नाना ये जो लफ्ज़ है इसके लास्ट में भी ना है लेकिन ये Ism masdar नहीं कहलाएगा, नाना Ism masdar नहीं कहलाएगा, वो चला जाएगा Ism jamid में। तो I hope आप लोगों को ये दोनों टॉपिक समझ में आ गया होगा कि Ism jamid और Ism masdar किसे कहते हैं। Ism jamid वो लफ्ज़ होते हैं जो किसी दूसरे लफ्ज़ से ना तो बने हुए होते हैं और ना ही उससे कोई दूसरा लफ्ज़ बन सकता है। जैसे कि दरख्त है, ये अपने आप में लफ्ज़ है, इससे कोई दूसरा लफ्ज़ नहीं बन सकता है, ना ये किसी दूसरे लफ्ज़ से बना हुआ है और ना ही इससे कोई दूसरा लफ्ज़ बन सकता है। दरख्त के आगे आप क्या बनाएंगे, कुछ नहीं बन सकता है, ठीक है। उसी तरीके से चट्टान है, ठीक है, पेड़, दरख्त का मतलब पेड़, चट्टान हो गया, मार्कर हो गया, पंखा हो गया, ठीक है, घड़ी हो गया, बोर्ड हो गया, तो क्या बन सकता है इसके, ये ऐसे लफ्ज़ हैं जिनसे आगे इस्म और फ़ेल नहीं बन सकते हैं, ये अपने आप में एक लफ्ज़ है। तो उस तरह के लफ्ज़ को क्या कहेंगे, Ism jamid कहेंगे। और मसदर तो खैर आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा। मसदर वैसे लफ्ज़ होते हैं जो ना तो किसी दूसरे लफ्ज़ से बने हुए होते हैं लेकिन उससे ढेर सारे इस्म और फ़ेल बन जाते हैं, जैसे कि खेलना, दौड़ना, हंसना, खेलना, उठना, बैठना, जो भी हो। लास्ट में मसदर के लास्ट में क्या देखने को मिलता है, ना देखने को मिलता है। क्वेश्चन इसी तरह से पूछा जाता है कि दर्ज ज़ैल में से कौन इसमें जामिद है, दर्ज ज़ैल में से कौन इसमें मसदर है, या फिर दर्ज ज़ैल में से कौन इसमें mushtaq है। इसी तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है। या फिर क्वेश्चन पूछेगा कि दर्ज ज़ैल में से मसदर की पहचान करें, ठीक है, या फिर खेलना दे देगा और कहेगा कि खेलना क्या है, ऑप्शन में इसमें जामिद, इसमें मसदर, इसमें mushtaq दे देगा। इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है। उसी तरीके से सिफत से भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि काली बकरी या फिर लाल टोपी, लाल टोपी में इसमें सिफत कौन है, क्वेश्चन पूछ देगा। तो काल काली बकरी हो या फिर लाल टोपी, चलिए लाल टोपी को ही ले लेते हैं। मान लीजिए क्वेश्चन पूछ दिया कि लाल टोपी में इसमें सिफत कौन है, तो आप लोग क्या बताएंगे, लाल टोपी में इसमें सिफत कौन है, लाल है। ऑप्शन ए में दिया रहेगा लाल, बी में दिया रहेगा टोपी, सी में दिया रहेगा कुछ और, डी में दिया रहेगा कुछ और, ठीक है। तो लाल टोपी में लाल जो है ना वो इसमें सिफत है और टोपी क्या कहलाएगा, मौसूफ़ कहलाएगा। तो क्वेश्चन भी इसी तरीके से पूछा जाता है। इस तरह से भी पूछ सकता है कि मुंदरजा ज़ैल में से मौसूफ़ कौन है, मतलब कि काल लाल टोपी में मौसूफ़ कौन है, तो लाल टोपी में टोपी जो है वो मौसूफ़ कहलाएगा। तो इसी तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसमें mushtaq को समझ लेते हैं। इसमें mushtaq उस तरह के इस्म को कहते हैं जो मसदर से तो बना हो, मतलब जो मसदर से बना हो लेकिन अब उसके आगे Ism और फ़ेल ना बन सके, ठीक है। जैसे कि खेलना से खेलने वाला बन गया, अब खेलने वाला से अब आगे और कुछ नहीं बना सकते। खेलना से खेलने वाली तो बन गई, लेकिन अब खेलने वाली से अब आगे कुछ नहीं बना सकते हैं। यानी कि इसमें मुश्तक मसदर से ही बना हुआ होता है, लेकिन उसके आगे अब Ism और फ़ेल नहीं बन सकते हैं, तो उस तरह के लफ्ज़ को कहा जाता है मुश्तक। यानी कि मुश्तक याद रखिएगा ये मसदर से ही बना होता है। खेलना से खेलने वाला बन गया, ये जो खेलने वाला है ना ये इसमें मुश्तक कहलाएगा, क्योंकि अब खेलने वाला से आगे अब कुछ नहीं बना सकते। अब खेलने वाला से आगे अब क्या बनाएंगे, कुछ नहीं। उसी तरीके से खेलना से खेलने वाली बन गया, खेलने वाली ये क्या कहलाएगा, इसमें मुश्तक कहलाएगा, क्योंकि खेलने वाली से अब आगे आप कुछ नहीं बना सकते हैं। खेलना से खेलती है बन गया है, अब खेलती है से आगे आप कुछ नहीं बना सकते हैं। खेलती है जो लफ्ज़ है ये क्या कहलाएगा, इसमें मुश्तक कहलाएगा। उसी तरीके से दौड़ना से दौड़ने वाली, दौड़ने वाला, ये सभी लफ्ज़ क्या कहलाएंगे, इसमें मुश्तक कहलाएंगे। दौड़ना से दौड़ेगी, दौड़ेगी हो गया ना, अब दौड़ेगी से आगे आप कुछ नहीं बना सकते हैं। दौड़ना से दौड़ेगी बन गया, अब दौड़ेगी ये क्या कहलाएगा, इसमें मुश्तक कहलाएगा। अब दौड़ेगी से आगे आप कुछ नहीं बना सकते हैं, इसी वजह से इसमें मुश्तक कहलाएगा दौड़ेगी। दौड़ना से मान लीजिए बन गया दौड़ने वाला है, ठीक है, या फिर दौड़ने दौड़ना से मान लीजिए बन गया दौड़ता है, अब दौड़ता है से आगे आप कुछ नहीं बना सकते हैं, तो दौड़ना से ये जो दौड़ता है बना है इसको क्या कहेंगे, इसमें मुश्तक कहेंगे आप। I hope आप लोगों को ये तीनों टॉपिक समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर तो इन दोनों को छोड़ते हैं और इसमें जामिद को उठा लेते हैं, यानी कि जामिद है इसकी दो टाइप है, दो किस्में हैं। इसमें जामिद की कितनी किस्में, तो दो किस्में, दो टाइप। पहला है Ism marfa और दूसरा है Ism nakrah, नकरा, ठीक है। पहला क्या है Ism marfa और दूसरा है Ism nakrah. Ism marfa को इंग्लिश में कहा जाता है प्रॉपर नाउन और हिंदी में कहा जाता है व्यक्तिवाचक संज्ञा, और Ism nakrah को इंग्लिश में कहा जाता है कॉमन नाउन और हिंदी में कहा जाता है जातिवाचक संज्ञा। अब ज़रा हम लोग समझते हैं इसमें जामिद की इन दोनों किस्मों को कि आखिर इसमें मार्फा और Ism nakrah कहते किसे हैं। देखिए, Ism marfa किसी भी चीज़ के किसी भी चीज़ का ख़ास नाम Ism marfa कहलाता है, चाहे वो इंसान का ख़ास नाम हो, चाहे वो जगह का ख़ास नाम हो, चाहे वो किसी जानवर का ख़ास नाम हो, किसी भी चीज़ का ख़ास नाम Ism marfa कहलाता है, ठीक है। और Ism nakrah किसी भी चीज़ का कॉमन नाम, यानी कि जिससे पूरी जाति का बोध हो, उसको कहते हैं हम लोग Ism nakrah. जैसे कि अगर मैं यहाँ पर कहूँ कि हमारा देश महान है, तो यहाँ पर देश, ये जो लफ्ज़ है ना, ये जो शब्द है, देश में पूरे देश के जाति का बोध हो रहा है। यानी कि यहाँ पर मैं एक स्पेशल देश का नाम नहीं ली हूँ, मैं सिर्फ बोली हूँ हमारा देश महान है। अब देश में तो कोई भी देश हो सकता है, मैं भारत को भी कह सकती हूँ, पाकिस्तान को भी कह सकती हूँ, अफ़गानिस्तान को भी कह सकती हूँ, सऊदी अरब, ठीक है, किसी भी देश को कह सकती हूँ मैं। यहाँ पर मैं एक स्पेशल ख़ास देश का नाम नहीं ली हूँ, मैं सिर्फ कॉमन ये बोल दी हूँ कि हमारा देश महान है। अब देश में कोई भी देश हो सकता है, देश की पूरी जाति का बोध हो रहा है इस देश लफ्ज़ से, यानी कि देश क्या है, एक कॉमन नाम है। तो इस देश लफ्ज़ को क्या कहेंगे? Ism nakrah कहेंगे। और अगर मैं ये कहूँ कि हमारा भारत देश महान है, तो फिर मैं यहाँ पर देश में एक ख़ास देश का नाम ले ली, एक स्पेशल देश का नाम ले ली, एक स्पेशल कंट्री का नाम ले ली भारत, तो भारत ये ख़ास नाम हो जा रहा है, तो ख़ास नाम को ही तो कहते हैं हम लोग Ism marfa. तो भारत ये जो लफ्ज़ है वो क्या कहलाएगा? Ism marfa कहलाएगा। ठीक है, उसी तरीके से अगर मैं कहूँ कि मैं यूट्यूब चैनल पर पढ़ाती हूँ, तो यूट्यूब चैनल में तो सभी तरह के यूट्यूब चैनल आ जाएंगे, यूट्यूब पर बहुत सारे चैनल हैं। ठीक है, यूट्यूब चैनल से पूरी चैनल की जाति का बोध हो रहा है, कोई भी चैनल हो सकता है। मैं स्पेशल चैनल का नाम नहीं बता रही हूँ कि मैं कौन से चैनल पर पढ़ाती हूँ, बस मैं बोल रही हूँ यूट्यूब चैनल पर पढ़ाती हूँ। तो यूट्यूब चैनल जिससे पूरी जाति का बोध हो रहा है, कोई भी यूट्यूब चैनल हो सकता है, आपको नहीं पता है। तो यूट्यूब चैनल ये लफ्ज़ क्या कहलाएगा? Ism nakrah कहलाएगा। लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि मैं Gyapan academy यूट्यूब चैनल पर पढ़ाती हूँ, तो अब यहाँ पर मैं यूट्यूब चैनल में भी एक ख़ास चैनल का नाम ले ली, Gyapan academy. तो Gyapan academy ये जो ख़ास नाम है इसको क्या कहेंगे? Ism marfa कहेंगे। अगर मैं बोली नदी, तो नदी में तो कोई भी नदी हो सकती है, गंगा, जमुना, ठीक है, कोई भी नदी। तो नदी से पूरी नदी के जाति का बोध हो रहा है। मैं एक स्पेशल नदी का नाम नहीं बताई हूँ, सिर्फ बोल रही हूँ मैं नदी के किनारे खड़ी हूँ। ठीक है, तो नदी से पूरी जाति का बोध हो रहा है, कोई भी नदी हो सकता है, मैं किसी भी नदी के किनारे खड़ी हो सकती हूँ। तो नदी ये जो लफ्ज़ है वो कहलाएगा Ism nakrah. लेकिन अगर मैं बोलूँ कि मैं जमुना नदी के किनारे खड़ी हूँ, तो जमुना नदी, अब यहाँ पर एक ख़ास नदी का नाम ले ली जमुना, तो जमुना नदी एक ख़ास नाम है, एक स्पेशल नाम है, तो इसको कहेंगे Ism marfa. ठीक है, I hope आप लोगों को Ism marfa और Ism nakrah में तो कोई दिक्कत तो होगा ही नहीं, कोई भी डाउट नहीं बचा होगा। आगे बढ़ते हैं, अब ज़रा इस मार्फा को भी समझ लेते हैं और डीपली, क्योंकि इस मार्फा को सात भागों में बांटा गया है, यानी कि इस मार्फा की सात किस्में हैं। पहला है Ism e alam, दूसरा Ism e zameer, तीसरा इसमें तीसरा इस तीसरा है Ism ishara, चौथा Ism mausool, पांचवा Ism mozaf, छठा Ism mahood और सातवां है Ism monada. तो एक एक करके हम लोग समझते हैं, घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप लोगों को लग रहा होगा कि कितना लंबा क्लास चल रहा है, तो आप लोग बीच में ज़रा वीडियो को स्टॉप कर लीजिए, थोड़ा पानी वगैरह पी लीजिए, ठीक है, बीच में पाँच मिनट का ब्रेक ले लीजिए और फिर से वापस वहीं पर से वीडियो को स्टार्ट करके और देखना स्टार्ट कीजिए, क्योंकि बीच में आप लोगों को स्किप नहीं करना है, लगातार देखते चले जाना है और पूरे वीडियो को कंप्लीट करके सारा टॉपिक को अपने माइंड में फिट करना है। ठीक है, उगना नहीं है, क्योंकि धीरे धीरे मैं आप लोगों को पढ़ाते पढ़ाते नहीं उग रही हूँ, तो आप लोगों को पढ़ते पढ़ते नहीं उगना है। ठीक है, तो आराम आराम से समझेंगे हम लोग, कोई गड़ कोई हड़बड़ी नहीं है, कोई गड़बड़ी नहीं होगी। ठीक है, आराम आराम से समझेंगे। और आप लोगों को लग रहा है कि हाँ थोड़ा सा मूड फ्रेश कर लेना चाहिए, तो आराम से पाँच पाँच दस मिनट आप लोग ब्रेक ले लीजिए और फिर यहीं से आप लोग पढ़ना स्टार्ट कीजिए। ठीक है, तो चलिए अब यहाँ पर हम लोग समझते हैं Ism marfa की सात किस्मों को, यानी कि सात टाइप है Ism marfa की। तो सातों टाइप को एक एक करके समझेंगे हम लोग। देखिए, पहला है Ism e alam. आप लोगों को पता चल गया कि Ism marfa किसी भी चीज़ का ख़ास नाम, क्या कहलाता है? Ism marfa कहलाता है। तो अब यहाँ पर जो पहला टाइप है Ism marfa की वो है Ism e alam. Ism e alam कहते हैं किसी भी शख्स के ख़ास नाम को। अब आप लोग कहेंगे कि मैम आप क्या कर रही हैं, आप बोल रही हैं Ism marfa किसी भी चीज़ का ख़ास नाम जो है ना Ism marfa कहलाता है, और फिर Ism e alam को भी बता रही हैं कि किसी भी शख्स का ख़ास नाम Ism e alam कहलाता है, तो मतलब दोनों में अंतर ही क्या है? तो यहाँ पर ज़रा ध्यान से और शांतिपूर्वक आप लोग समझें। मैं क्या बोली कि किसी भी शख्स, किसी भी जगह, किसी भी जानवर या फिर किसी भी चीज़ का ख़ास नाम, स्पेशल नाम Ism marfa कहलाता है। लेकिन Ism e alam उस ख़ास नाम को कहते हैं जो किसी शख्स का हो, यानी कि किसी शख्स, किसी व्यक्ति के ख़ास नाम को हम लोग कहते हैं Ism e alam. यानी कि किसी भी चीज़ का ख़ास नाम Ism marfa कहलाएगा, चाहे वो जगह का ख़ास नाम हो, चाहे वो किसी जानवर का ख़ास नाम हो, चाहे वो किसी इंसान का ख़ास नाम हो, किसी भी चीज़ का ख़ास नाम Ism marfa कहलाता है। लेकिन अगर बात करें सिर्फ व्यक्ति, किसी भी इंसान के ख़ास नाम को, यानी कि सिर्फ शख्स के ख़ास नाम को, सिर्फ व्यक्ति के ख़ास नाम को हम लोग कहते हैं Ism e alam. ठीक है, यानी कि इंसान के ख़ास नाम को हम लोग Ism e alam कहते हैं, जैसे कि गालिब, मीर अनीस, इब्न कासिम। तो ये किसी इंसान का ख़ास नाम है, इसको क्या कहेंगे? Ism e alam कहेंगे। लेकिन वो किसी भी चीज़ का ख़ास नाम, जगह का भी ख़ास नाम, जानवर का भी ख़ास नाम, उसको या फिर किसी शख्स का ख़ास नाम, उसको कहेंगे हम लोग Ism marfa. ठीक है, तो I hope आप लोगों को ये थोड़ा सा अंतर समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, दूसरा जो है टाइप Ism marfa की वो है Ism e zameer. Ism e zameer उस तरह के इस्म को कहते हैं, उस तरह के लफ्ज़ को कहते हैं जो नाम के बदले में यूज़ हो। जैसे कि मैं, तुम, आप, वह, हम, हम लोग। मैं, मेरा कोई ना कोई नाम है, तो मैं अपने नाम के जगह क्या लफ्ज़ यूज़ करूँगी? मैं। इनफैक्ट यूज़ कर भी रही हूँ। मैं अभी अपने आप को क्या बोल रही हूँ? मैं। यानी कि मैं अपने नाम की जगह कौन सा लफ्ज़ यूज़ कर रही हूँ? मैं। तो ये जो मैं लफ्ज़ है ये नाम की जगह यूज़ हो रहा है, तो नाम की जगह जो लफ्ज़ यूज़ हो उसी को तो कहा जाता है Ism e zameer. तो मैं मैं अपने नाम की जगह क्या बोल रही हूँ? अपने आप को मैं बोल रही हूँ। तो मैं ये जो लफ्ज़ है इसमें इसमें ज़मीर कहलाएगा। आप लोगों का कुछ ना कुछ नाम है, लेकिन आप लोगों का मैं नाम नहीं ले रही हूँ, आप लोगों के नाम की जगह मैं आप लोग बोल रही हूँ, आप बोल रही हूँ। तो आप या फिर आप लोग या फिर तुम या फिर तुम लोग, ये जितने भी लफ्ज़ हैं क्या कहलाएंगे? Ism e zameer कहलाएंगे। उसी तरीके से वह, हम, हम लोग, वह वह कोई लड़की है मान लीजिए, तो उस लड़की का नाम लेने के जब लेने के बजाय मैं बोल रही हूँ कि वह, तो वह ये नाम की जगह लफ्ज़ यूज़ हो रहा है, तो इस लफ्ज़ को क्या कहेंगे? Ism e zameer. हम, हम लोग, तो ये सभी लफ्ज़ जो नाम की जगह यूज़ होते हैं उसको क्या कहा जाता है? Ism e zameer कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, तीसरा जो टाइप है Ism marfa की वो है Ism ishara. Ism ishara उस तरह के लफ्ज़ को कहते हैं जिससे इशारा किया जाए। नाम ही में है इशारा, अब इशारा दो तरह से हो सकता है, इशारा करीब और इशारा बईद, यानी कि हम लोग दो तरह से इशारा कर सकते हैं, एक तो नज़दीक के लिए और एक दूर के लिए। अगर हमें नज़दीक का इशारा करना हो तो हम लोग कहेंगे यह, यानी कि यह जो ग्लास है इसको रख दो, या फिर ये जो मार्कर है इसे ले जाओ, ठीक है। तो नज़दीक का इशारा करने के लिए हम लोग यह लफ्ज़ का यूज़ करते हैं और दूर का इशारा करने के लिए हमने हम लोग जो है ना वह लफ्ज़ का यूज़ करते हैं। जैसे कि वह जो ग्लास है ना उसको उठा कर यहाँ पर लाओ, या फिर वह जो किताब रखा हुआ है ना उसको उठा कर लाओ यहाँ पर, ठीक है। तो दूर का इशारा करने के लिए वह लफ्ज़ यूज़ होता है और नज़दीक का इशारा करने के लिए जो है ना यह लफ्ज़ का यूज़ होता है। तो वह यह ये जो लफ्ज़ है ये क्या कहलाएगा, Ism ishara कहलाएगा। आगे बढ़ते हैं, चौथा जो टॉपिक है यानी कि चौथा टाइप Ism marfa की, वो है Ism mausool. Ism mausool किसे कहते हैं, ज़रा आप लोग यहाँ पर एकदम ध्यान से सुने, एकदम गौर से। Ism mausool उस तरह के लफ्ज़ को कहते हैं जो किसी जुमले में लग जाए ना तो उसका मानी पूरा होने के लिए उसके साथ वाला जुमला होना ज़रूरी है, यानी कि साथ वाले दूसरे जुमले के बगैर वो अपना मानी ना बताए, उस तरह के लफ्ज़ को कहते हैं Ism mausool. और इसका एग्ज़ाम्पल है जो, अगर मैं कहूँ कि जो मेहनत करेगा, तो आप लोग इंतज़ार करेंगे ना कि मैम आगे क्या बोलने वाली हैं, मतलब कि जो मेहनत करेगा, ये अभी आधा मैं बोली हूँ, मतलब मानी पूरा होने के लिए ज़रूरी है कि मैं इसके आगे वाला जुमला बोलूँ, आगे वाला सेंटेंस बोलूँ। तो अगर मैं बोल दी कि जो मेहनत करेगा वह कामयाब होगा, तो फिर मानी पूरा हो गया ना, जो मेहनत करेगा वो कामयाब होगा, यानी कि आगे वाला जो जुमला है वह कामयाब होगा। ये लग जाने की वजह से इस सेंटेंस का जो है ना मानी समझ में आ जा रहा है कि हाँ जो मेहनत करेगा वो कामयाब होगा, मानी पूरा हो जा रहा है। तो इस तरह के लफ्ज़ को क्या कहते हैं, Ism mausool कहते हैं। जो हमारे साथ आएगा वो खड़े हो जाए, जो हमारा साथ देगा वो हाथ उठाए, ठीक है। तो जो हमारा साथ देगा, अगर यहीं तक रुक जाऊं तो फिर आगे आप लोग आगे वाला जुमला सुनने के लिए रुकेंगे, क्योंकि अभी मैं पूरा नहीं बोली हूँ, मानी पूरा नहीं हुआ है। जो हमारा साथ देगा वो आगे आए, ठीक है। तो अब मानी पूरा हो जा रहा है कि अच्छा मैम बोलना चाहती हैं कि जो हमारा साथ देगा वो आगे आए, ठीक है, वो चैनल को सब्सक्राइब करे, वो वीडियो को लाइक करे, ठीक है। तो इस तरीके से जिस लफ्ज़ को मतलब जिस लफ्ज़ जो लफ्ज़ किसी जुमले में जुड़ जाए और उसका मानी पूरा होने के लिए आगे वाले जुमले की ज़रूरत हो, ठीक है, तो उस तरह के लफ्ज़ को कहा जाता है Ism mausool. जिसने जिसने मेरी कलम चुराई है वो मेरे कलम को वापस करे, जिसने मेरी कलम चुराई है उसके बाद से मैं बोली हुई ना, तो फिर आप लोग इंतज़ार करेंगे ना कि आखिर क्या, जिसने मेरी कलम चुराई है वो मुझे वापस करो, ठीक है। तो जिसने ये जो लफ्ज़ है वो Ism mausool कहलाएगा। जो कुछ, जो कोई, जो कोई यहाँ पर मौजूद है, और उसके बाद से मैं रुक जाऊँ, बोलूँ बोलूँ ही नहीं, तो फिर आप लोग इंतज़ार करेंगे ना कि आगे मैं क्या बोलना चाहती हूँ। जो कोई यहाँ पर मौजूद है या फिर जो कोई हमारे वीडियो को देख रहा है तो उसके आगे क्या, तो जो कोई हमारे वीडियो को देख रहा है वो वीडियो को लाइक करे, शेयर करे, ठीक है। तो अब यहाँ पर मानी पूरा हो जा रहा है। तो यहाँ पर फाइनली आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि Ism mausool किसे कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, पांचवा जो टाइप है वो है Ism mozaf। Ism mozaf जो है ना उस तरह के लफ्ज़ को कहते हैं, उस तरह के Ism को कहते हैं जिसकी निस्बत किसी दूसरे Ism की तरफ की जाए। जैसे कि महमूद की टोपी, इसमें जो टोपी है ना, टोपी की निस्बत दिखाई जा रही है किससे, महमूद से। यानी कि निस्बत का मतलब होता है रिश्ता, संबंध। यानी कि टोपी का संबंध किससे है, महमूद से है। महमूद की टोपी, यानी कि टोपी किसका है, तो महमूद का है। यानी कि एक Ism का जो है ना निस्बत, संबंध दूसरे Ism से दिखाया जा रहा है। यहाँ पर महमूद की टोपी, तो टोपी का संबंध किससे दिखाया जा रहा है, महमूद से। तो ये जो टोपी लफ्ज़ है ना ये कहलाएगा Ism mozaf, क्योंकि टोपी का संबंध निस्बत बताया जा रहा है महमूद से। उसी तरीके से सलीमा का मकान, तो इसमें मकान तो है लेकिन मकान किसका है, तो सलीमा का है। यानी कि मकान का जो है ना निस्बत, मकान का संबंध जो है ना सलीमा से है। तो मकान ये जो लफ्ज़ है ना इसको क्या कहेंगे, इसको कहेंगे Ism mozaf, क्योंकि मकान लफ्ज़ का जो है ना निस्बत दिखाया जा रहा है सलीमा से, तो सलीमा का मकान, मकान हो जाएगा Ism mozaf. उसी तरीके से मान लीजिए अगर मैं कहूँ कि महमूद का स्कूल, महमूद का स्कूल, तो आप लोग बताइए कि महमूद का स्कूल इस लफ्ज़ में, मतलब इस जुमले में जो है ना इसमें मुज़ाफ़ कौन है, ठीक है। और एक और चीज़ याद रखिएगा, Ism mozaf तो मतलब जिसकी निस्बत किसी दूसरे Ism की तरफ की जाए उसको कहते हैं, और जिस Ism की तरफ निस्बत की जाए, जिसके जिसके तरफ इशारा किया जाए, मतलब जिससे संबंध बताया जाए, उसको हम लोग कहते हैं मुज़ाफ़ इलैह है। जैसे कि महमूद की टोपी, इसमें टोपी की निस्बत बताई जा रही है ना महमूद से, तो टोपी तो हो गई इसमें मुज़ाफ़, लेकिन जिसकी तरफ निस्बत दिखाई जा रही है, मतलब जिसके तरफ संबंध बताया जा रहा है, उसको कहेंगे मुज़ाफ़ इलैह है। तो यहाँ पर महमूद जो है ना ये मुज़ाफ़ इलैह कहलाएगा, क्योंकि टोपी का संबंध महमूद से बताया जा रहा है, तो टोपी तो हो जाएगा इसमें मुज़ाफ़, और किससे संबंध बताया जा रहा है तो महमूद से, तो महमूद हो जाएगा मुज़ाफ़ इलैह। यानी कि जिससे निस्बत बताई जाए, जिससे संबंध बताया जाए, उसको कहते हैं मुज़ाफ़ इलैह, और जिसका संबंध बताया जाए उसको कहते हैं इसमें मुज़ाफ़। मकान का संबंध बताया जा रहा है सलीमा से, तो मकान हो जाएगा इसमें मुज़ाफ़, और इसमें बताइए मुज़ाफ़ इलैह कौन कहलाएगा, तो सलीमा कहलाएगी, क्योंकि सलीमा का संबंध मतलब समीला सलीमा की तरफ जो है ना संबंध बताया जा रहा है, तो सलीमा ये जो क्या है ये मुज़ाफ़ इलैह कहलाएगा, ठीक है। उसी तरीके से महमूद का स्कूल है, तो बताइए कमेंट बॉक्स में कि महमूद का स्कूल ये जो जुमला है इसमें इसमें मुज़ाफ़ कौन है और मुज़ाफ़ इलैह कौन है। उसी तरीके से एक और एग्जांपल दे देती हूँ, हामिद की घड़ी, हामिद की घड़ी, ये जो जुमला है इसमें बताइए कि इसमें मुज़ाफ़ कौन है और मुज़ाफ़ इलैह कौन है। महमूद का स्कूल और हामिद की घड़ी, इन दोनों जुमले में आप लोगों को बताना है कि इसमें मुज़ाफ़ क्या है और मुज़ाफ़ इलैह कौन है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। छठा जो टाइप है वो है Ism mahood. Ism mahood उस तरह के इस्म को, उस तरह के नाम को कहते हैं जो पहले ही किसी ख़ास चीज़ या फिर ख़ास शख्स या फिर ख़ास जगह के लिए मुकर्रर कर दी गई हो, फ़िक्स कर दी गई हो, उस तरह के इस्म को कहते हैं Ism mahood. जैसे कि मान लीजिए आप लोग बोलते होंगे ना, आपका कोई एक दोस्त होगा जो आपका फेवरेट दोस्त, और वो आपके घर आता होगा तो आपके घर वाले बोलते होंगे कि तुम्हारा दोस्त आ गया, तो आपको समझ में आ जाता होगा कि हाँ ये मेरा दोस्त आ गया। यानी कि नाम नहीं लेते होंगे आपके घर वाले, आपका दोस्त आ गया है, यानी कि दोस्त का नाम जो है ना पहले से ही फिक्स है कि दोस्त कौन आ सकता है, हाँ हमारा ये दोस्त है, ये आएगा। यानी कि नाम की जगह दोस्त, ये कॉमन वर्ड है, और दोस्त ये जो लफ्ज़ है ना ये पहले से फिक्स कर दिया गया है कि हाँ किसके लिए यूज़ हो रहा है। ठीक है, मतलब कि आपके घर वाले जो है ना, मान लीजिए आपका कोई दोस्त होगा तो उसको जानते हैं, जो आपका क्लोज़ फ्रेंड है सबसे, आप यूँ कह सकते हैं, बोलते हैं लंगोटिया दोस्त, ठीक है, तो उस तरीके से भी मान लीजिए उसी तरह का दोस्त है आपका, तो सभी लोग जानते हैं और आपका वही दोस्त है, मतलब कि दोस्त का मतलब उसी का नाम आता है। तो अगर वो आपके घर आ रहा है तो सभी लोग आपसे बोलेंगे कि तुम्हारा दोस्त आ गया, तो आपको समझ में आ जाता है ना कि दोस्त का मतलब हाँ ये आया है, मतलब कि दोस्त का नाम आप लोग के माइंड में, उसका तस्वीर, उसका इमेजिनेशन आप लोग के माइंड में हो जाता है कि हाँ ये आया है, ठीक है, दोस्त आया है, ठीक है। तो मतलब वही यहाँ पर बताया जा रहा है, इसमें माहूद उस तरह के नाम को कहते हैं जो किसी ख़ास चीज़ या फिर या फिर ख़ास जगह या फिर किसी ख़ास शख्स के लिए पहले से ही फ़िक्स कर दी गई हो, मुकर्रर कर दी गई हो। दोस्त के लिए पहले ही फ़िक्स कर दिया गया है कि हाँ दोस्त ये हमारा दोस्त है, ठीक है। उसी तरीके से हम लोग हमेशा बाज़ार जाते हैं और जिस बाज़ार में हम लोग रोज़ जाते हैं उसका नाम पहले से ही फ़िक्स हो जाता है। अब कुछ लाना होता है तो आपके घर वाले भेज देते हैं कि जाओ बाज़ार से लेकर आ जाओ, ठीक है, तो बाज़ार से लेकर आ जाओ। अब वो लोग ये तो नहीं बताते ना कि कौन से बाज़ार से जाकर लाओ, बाज़ार का मतलब पहले से ही फिक्स हो गया है कि हाँ यहाँ से हमेशा आता है तो यहीं से आएगा, ठीक है। तो इस वजह से जो है ना, जो नाम पहले से फिक्स कर दी गई हो उस तरह के नाम को क्या कहते हैं, इसमें माहूद कहेंगे। तो दोस्त हो गया, बाज़ार हो गया, घर हो गया, ये सभी जो है ना, घर, अपने घर जाओ, ठीक है, तो घर का मतलब पहले से ही फिक्स है कि हाँ आप कहीं और दूसरी जगह थोड़ा ना जाएंगे, अपने घर ही पर आएंगे, ठीक है। तो इसमें माहूद उसी तरह के इस्म को कहते हैं। अब मान लीजिए कभी कभी ऐसा होता है, आप लोग बात करते हुए आप बाज़ार मान लीजिए गए हैं और बाज़ार से सामान खरीद कर आप मोबाइल पर बात करते हुए आ जाते हैं, आपको मतलब रास्ता को याद नहीं करना पड़ता है। अपने घर का रास्ता ऑलरेडी आप लोग को माइंड में फिक्स होता है कि हाँ इधर से इस तरह जाना है। आप लोग याद करके थोड़ा ना जाते हैं कि पहले इधर जाना है फिर इधर जाना है, क्योंकि आप उस रास्ते से हमेशा आए गए हैं, हमेशा आए हैं गए हैं, आए हैं गए हैं। इस वजह से वो रास्ता जो है ना आप लोग के माइंड में फ़िक्स हो गया है। आपके घर जाने वाला जो रास्ता है वो आप लोग के माइंड में फ़िक्स हो गया है। अब आप लोग रास्ता ढूंढते हुए और याद करते हुए नहीं जाते होंगे। बाज़ार से सामान खरीद कर और वापस आते होंगे तो बात करते हुए भी, फ़ोन से बात कर रहे होंगे या फिर किसी दोस्त से बात करते हुए, मतलब नॉर्मली आपको आप एक इमेजिनेशन के ज़रिए आप वापस अपने घर आ जाते होंगे। आपको रास्ता याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ती होगी क्योंकि उस रास्ते से बहुत बार आए गए हैं आप लोग, ठीक है। तो इस वजह से जो है ना, जो चीज़ें बार बार हो जाती है ना, उस वजह उसी कारण मतलब उसी बिना पर जो है ना उस चीज़ को फिक्स कर दिया जाता है। अब जो आपका ख़ास दोस्त है उस उसका नाम लेने के बजाय दोस्त, आपके घर वाले दोस्त भी बोलेंगे ना तो हाँ आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ ये दोस्त, ठीक है। बाज़ार, आप हर रोज़ जिस बाज़ार में जाते हैं, ठीक है, वो बाज़ार अब फिक्स हो गया है। अब आपके घर वाले भी बोलेंगे कि जाओ बाज़ार से ये लेकर आओ, तो आप लोग वहीं पर जाएंगे, वहीं से क्योंकि लेकर आना है, क्योंकि वहीं से हर रोज़ आता है, तो ये पहले से ही फिक्स हो जाता है। तो इस तरह के नाम को क्या कहते हैं, ism mahood कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, सातवां जो टॉपिक है, सातवां किस्म, सातवां टाइप, वो है ism marfa की ism monada. यानी कि ism monada उस तरह के इस्म को कहते हैं जिसको पुकारा जाए, जैसे कि या अल्लाह, ए खुदा, ओ लड़की, ए लड़की, ओ लड़के इधर आओ। तो हम लोग पुकारते हैं ना या अल्लाह, तो इसमें अल्लाह को पुकारा जा रहा है, या अल्लाह, तो जिसको पुकारा जाए उसको कहते हैं ism monada. तो यहाँ पर अल्लाह को पुकारा जा रहा है ना, या अल्लाह, तो अल्लाह ये जो लफ्ज़ है ना ism monada कहलाएगा। उसी तरीके से खुदा को पुकारा जा रहा है, ए खुदा, तो यहाँ पर खुदा जो लफ्ज़ है जिसको पुकारा जाए उसको कहते हैं ism monada. तो यहाँ पर खुदा क्या कहलाएगा, ism monada कहलाएगा। ए लड़की इधर आओ, तो यहाँ पर किसको पुकारा जा रहा है, लड़की को पुकारा जा रहा है, तो लड़की जो लफ्ज़ है वो ism monada कहलाएगा। वो लड़के इधर आओ या फिर वहाँ जाओ, एक गिलास पानी लाओ, तो यहाँ पर लड़के को पुकारा जा रहा है, तो लड़के क्या कहलाएगा, ism monada. मतलब जिसको पुकारा जाए उसको कहते हैं ism monada. I hope आप लोगों को ये सारा टॉपिक समझ में आ गया होगा। फाइनली यहाँ पर ये सारा टॉपिक कंप्लीट होता है, धीरे धीरे होले होले हम लोग ये सारा टॉपिक कंप्लीट कर लिए। और कैसा लगा आप लोगों को आज का ये वीडियो, ये जितने भी टॉपिक को समझाई हूँ ये आप लोगों को समझ में आया है कि नहीं, कमेंट बॉक्स में एक, एक बार लिख कर बता दीजिएगा ताकि हमें संतुष्टि मिले। और उसके बाद से इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है क्योंकि लगातार मैं बोलते चले आ रही हूँ बोलते चले आ रही हूँ, थोड़ा सा प्यास भी लगा है, अब डायरेक्ट वीडियो को एंड करके ही मैं पीऊँगी, ठीक है। आज के इस वीडियो को आप लोग अटेंड किए हैं, पूरा देखे हैं, कंप्लीट देखे हैं और सारे टॉपिक को समझे हैं, तो अटेंडेंस के तौर पर ही आप लोग वीडियो को लाइक कर दें और जितना ज़्यादा हो सके आप लोगों को शेयर करना है। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे, क्योंकि urdu grammar के इतने इंपॉर्टेंट वीडियोज़ आप लोगों को मिल रहे हैं टिप्स और ट्रिक के साथ। हालांकि आज की इस वीडियो में कोई ट्रिक्स नहीं था क्योंकि कॉन्सेप्ट समझना आप लोगों के लिए ज़रूरी है। तो जहाँ पर कॉन्सेप्ट समझना ज़रूरी होता है वहाँ पर आप लोग को कॉन्सेप्ट को समझाया जाता है, और जहाँ पर ट्रिक्स की ज़रूरत पड़ती है वहाँ पर ट्रिक बताया जाता है, ठीक है। तो इस तरह के इंपॉर्टेंट वीडियो मिस ना हो, इस वजह से चैनल को मतलब मेक श्योर कि आप लोग सब्सक्राइब कर लिए हों। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अगर आप लोग पहले से सब्सक्राइब करके रखे हुए हैं तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को शेयर करना है, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हालांकि इसका पी डी एफ भी टेलीग्राम पर अपलोड कर दिया जाएगा। अगर आप लोग टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो Gyapan academy official Telegram channel का नाम है, आप लोग सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। अदरवाइज़ इसका लिंक जो है ना इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया गया है टेलीग्राम चैनल का, तो आप लोग लिंक पर क्लिक करके भी आसानी से ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और कोई दिक्कत नहीं है, मतलब आप लोग पी डी एफ लें या फिर स्क्रीनशॉट लें, जिस तरह से भी आप लोग अपने पास कंटेंट रखें, ज़रूरी है कि उसका जेरॉक्स निकलवा कर हाईलाइट करके अंडरलाइन करके उसका रिवीजन करते रहें, ठीक है। तो फाइनली यहाँ पर ये सारा टॉपिक कंप्लीट होता है। और अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ और आप लोग अब इसके नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार कीजिए। बहुत जल्द इसका अगला वीडियो अपलोड होगा और इसके अगले टॉपिक को हम लोग समझेंगे। मैं भी आप लोग एकदम फास्ट, एकदम ट्रेन हवाई जहाज़ की रफ्तार में, हाँ हवाई जहाज़ की रफ्तार में आप लोगों को लेकर चल रही हूँ। एकदम फास्ट टॉपिक आप लोगों को पढ़ाया जा रहा है, एक ही वीडियो में सोचिए इतना सारा टॉपिक कंप्लीट करा दिया गया, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग धीरे धीरे क्या एकदम स्पीड ही में चल रहे हैं, समझिए कि urdu qawaid के इतने सारे टॉपिक आप लोग पढ़ लिए, ये बहुत बड़ी बात है। अब ज़्यादा टॉपिक भी नहीं है urdu qawaid में, धीरे धीरे कंप्लीट करा दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।